तो बिना ब्रेड का ये सैंडविच आप एक बार breakfast में बना के देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और इसे आप tiffin box में भी पैक करके दे सकते हैं, बच्चे बड़े इसे शौक से खाएँगे। तो इसे आप breakfast में ज़रूर ट्राई करिएगा। Welcome to breakfast recipe series episode number fifteen. तो दो से तीन उबले हुए आलू लेंगे छोटी साइज़ के और इसको हम मैश कर लेंगे। पूरी तरह से मैश करने की ज़रूरत नहीं है, अगर इसमें छोटे मोटे टुकड़े रहते हैं तो भी चलेगा। और फिलिंग को एकदम tasty बनाने के लिए कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि आमचूर पाउडर, भुना हुआ जीरे का पाउडर, पाव भाजी मसाला, चाट मसाला, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक डालेंगे। तो जितनी चटपटी फिलिंग आपको चाहिए उस हिसाब से आप इसमें मसाले ऐड कर सकते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे थोड़े से वेजिटेबल्स। तो जो वेजिटेबल आपके पास अवेलेबल है वो आप यूज़ कर सकते हैं, या तो इसके बिना भी आप इसे बना सकते हैं। तो मैंने इसमें डाल दिया है स्वीट कॉर्न, कैप्सिकम, गाजर, प्याज, हरी मिर्ची और हरा धनिया। और सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी डिलिशियस सी जो फिलिंग है ये बनके तैयार है। और जो ब्रेड वाला पार्ट है उसकी जगह पे हम बेसन लेंगे। तो चार से पाँच चम्मच बेसन लिया है और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, नमक, थोड़ी सी अजवाइन, एक चुटकी जितना बेकिंग सोडा, ऊपर से थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। और यहाँ पे जो बैटर है इसे हम थोड़ा सा पतला रखेंगे, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखेंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और ये जो क्वांटिटी मैंने बताई है इसमें से आप आसानी से चार सैंडविच बना सकते हैं। और मैदे से बनी ब्रेड के मुकाबले में ये सैंडविच काफ़ी हेल्दी है, क्योंकि इसे हमने बेसन से बनाया है जिसमें अच्छी क्वांटिटी में प्रोटीन होता है। और इसे हम बनाएंगे गैस वाली सैंडविच टोस्टी में। इसके ऊपर हम थोड़ा सा बटर लगाएंगे, दोनों साइड पे बटर लगाएंगे, या तो आप घी भी लगा सकते हैं। और जो बेसन का घोल हमने बनाया है वो तीन से चार बड़ा चम्मच भर के इसमें हम डालेंगे और फिर इसको अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे किनारों पे भी। और फिर जो आलू का मिक्सचर था उसकी एक टिक्की बना लेंगे और बेसन के घोल के ऊपर इसे हम प्लेस करेंगे और फिर से इसे हम कवर कर देंगे इस बैटर से। और अभी इसे हम बंद करके गैस के ऊपर इसे हम रोस्ट करेंगे। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करना है। तो चार से पाँच मिनट एक साइड रोस्ट करेंगे, फिर इसे फ्लिप करेंगे, दूसरी साइड से भी इसी तरह से रोस्ट करेंगे। इसे हम उलटते पलटते रोस्ट करेंगे जब तक कि गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प हो जाए। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी ये डिलीशियस सी जो सैंडविच है बेसन से बनी हुई, ये बनके तैयार है।
तो ये बाहर से एकदम क्रिस्प है और अंदर जो हमने आलू का मसाला फिल किया है, इससे ये जो सैंडविच है बहुत ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करना। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट में यमी टाइप करिए और पेज को फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। तो जल्द मिलेंगे एक और ऐसी यमी breakfast रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।